देशनाप्राथं कायदा मंतरी डॉक्टर बाबासाहिबामिटकर नीं जनम जयनती निमिते गुझराथ नाप्रसिद लेख अने वरिश्ट पत्रकार कमकॉल मिस्त गुझराथ भाजवना सप्रभक्ता किशोर मक्वान द्वारा लेखित डॉक्टर बाबा साहिब आमबिटकर प्रतियार थेला चार पुस्तकों व्यक्ती दर्शन, जीवन दर्शन, आयाम दर्शन और राच्त दर्शन नू बड़ा प्रदान नरेंद्रबाई बोधिये बुद्वारे सवारे अग्यार कलाके ओनलाइन लोकार पन करियो हतु आत्रेव लेकने चेके भारतिय जनता पाठी ना प्रदेश प्रवक्ता आने लेखक किशोर मक्वान ने खूप उन्डू अध्यान आने संशोधन करिने डॉक्टर बाबा साहिब आमबेट करना जीवन अविविद पासान उस्तरवांगी करन लेखन संपादन आचार भाग मा करियो शे किशोर मक्वानानी डॉक्टर आमबेट कर विचार दर्शना गहन अभ्यास तरीके नी ओड़क थी गुजरात तो ठीक देश हवे अजान न थी बाबा साहब के जीवन पर उनके विचारों पर आदर्शों पर भाई किशोर मक्वाना जी की चार पुस्तकों का लोकारपण भी हुआ है मैं इन प्रयासों से जुड़े सभी महनुभावों को बढ़ाई देता हूँ साथियों भाबा साहब को अब हम पढ़ते हैं समझते हैं तो हमें एसास होता है कि वो एक यूनिवर्सल वीजन के व्यद्टि थे स्रीकिशोर मक्वानी जी की किताब में भाबा साहब के इस वीजन के स्पष्ठ दर्शन होते हैं उनकी एक पुस्तक बाबा साहब के जीवन दर्शन से परिचित कराती है, दूसरी किताब उनके व्यक्ति दर्शन पर केंद्रित है, इसी तरह तीसरी किताब में बाबा साहब का राष्ट्र दर्शन हमारे सामने आता है, और चोथी किताब में उनके आयाम दर्शन को देश वा अपने आप में किसी आधुनिक सास्तर से कम नहीं है। मैं चाहूंगा कि देश के विश्विविद्यालव में, कॉलेजों में, हमारी नई पीड़ी, ज्यादा से ज्यादा इन पुस्तकों को और ऐसे कई पुस्तकों को भी पढ़ें। समरत समाज की बात हो, दलीत वंचीत समाज के अधिकारों की चिंता हो, महलाओं के उत्थान और योगदान का प्रश्ण हो, शिक्षा और विशेश का उत्च शिक्षा पर बाबा साब का वीजन हो,